सबक नंबर दस, लिबास, मश्की सवालात के जवाबात, माहौल का मुताला, हिस्सा एक, चौथी जमात। इस सबक की मश्क हम हल करेंगे। ज़ैल के जदोल में दिए हुए लफ्ज़ों की आपसी मुनासिबत देखकर जोड़िए। भेड़ से ऊन बनता है, ऊन से स्वेटर बनते हैं। कपास से धागा बनता है, धागे से कपड़ा बनता है। पटसन से सुतली बनती है, सुतली से बोरी बनती है। तस्वीर में दी हुई कौन सी चीज़ें कपड़े धोने के लिए इस्तेमाल होती है? साबुन, डिटर्जेंट पाउडर, राख, इतर। साबुन, डिटर्जेंट पाउडर कपड़े धोने के लिए इस्तेमाल होती है। कौन सा शख्स पुराने कपड़े लेकर बर्तन देता है? कलीगर, मुबादलाकार, मनियार। कपड़े लेकर मुबादलाकार बर्तन देता है। माजिद के जिस्म में आज बहुत खुजली हो रही है, इसको क्या करना चाहिए? मुनासिब गिरोह ढूंढिए। नंबर एक, अच्छी तरह नहाना, इतर लगाना, कपड़े बदलना। नंबर दो, अच्छी तरह नहाना, कपड़े बदलना, राख लगाना। नंबर तीन, अच्छी तरह नहाना, साफ कपड़े पहनना, इलाज करना। माजिद के लिए इन तीनों में से मुनासिब गिरोह है अच्छी तरह नहाना, साफ कपड़े पहनना, इलाज करना। आबो हवा के लिहाज से हम लिबास में कौन सी तब्दीली करते हैं? चार जुमले लिखिए। नंबर एक, गर्मी के मौसम में सूती लिबास इस्तेमाल करते हैं। नंबर दो, मौसम सरमा में गर्म और ऊनी कपड़े इस्तेमाल करते हैं। नंबर तीन, मौसम सरमा में कान और गर्दन ढांपने के लिए मफलर या बड़े रुमाल इस्तेमाल करते हैं। नंबर चार, गर्मी के मौसम में धूप से बचाव के लिए सर पर रुमाल पहनते हैं। आपके पसंदीदा लिबास की तस्वीर बनाइए। इस तरह तस्वीर बनाना है। भेड़ के बालों से हमें ऊन मिलता है और वो कौन सा हैवान है जिसके धागे के ज़रिए हम मुलायम कपड़ा बना सकते हैं। रेशम के कीड़े से रेशम हासिल होता है। रेशमी धागे से बने हुए कपड़े मुलायम होते हैं।